हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल Villagers concept में। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है यह Eduteria publication का मॉडल प्रैक्टिस सेट बुक है Bihar SSC के लिए, और आज हम लोग देखने जा रहे हैं इस बुक का पांचवा मॉडल प्रैक्टिस सेट। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे होंगे तो प्लीज़ इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बगल में घंटी का निशान होगा उसको प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि कोई भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को जल्द से जल्द मिले। वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसको शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो यहाँ पे दिया हुआ है फ्रेंड्स, कह रहा है इस क्वेश्चन में कि संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा विश्व सतत परिवहन दिवस किस तिथि को मनाने की घोषणा की गई है? किस तिथि को मनाने की घोषणा की गई है? तो सही आंसर है इसका देखिए 26 नवंबर को। ठीक है, 26 नवंबर हो जाएगा। सतत परिवहन को लेकर लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 26 नवंबर को प्रतिवर्ष विश्व सतत परिवहन दिवस मनाने की घोषणा करी गई है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे, और इसमें है कि ऑपरेशन उपलब्ध का संबंध किससे है? तो देखिए ऑपरेशन उपलब्ध का संबंध है आरपीएफ से। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए होगा। देखिए रेलवे टिकट कालाबाजारी करने वालों की गतिविधियों पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से रेलवे सुरक्षा बल के द्वारा जो है ऑपरेशन उपलब्ध शुरू किया गया है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे, और इसमें है कि तिरपनवां दादा साहेब फाल्के फाल्के पुरस्कार 2021 से किस अभिनेता या अभिनेत्री को सम्मानित किया गया है? तो देखिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी, वहीदा रहमान को। वहीदा रहमान को जो है दादा तिरपनवां दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए और 2017 ईस्वी में जो है विनोद खन्ना को यह पुरस्कार दिया गया था, और 2018 ईस्वी में अमिताभ बच्चन को, जबकि 2019 में रजनीकांत को, और 2020 ईस्वी में यह सम्मान आशा पारेख को दिया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, तो वहीदा रहमान को जो है तिरपनवां दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे फोर नंबर, और इसमें है कि हाल ही में भारत के हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन का निधन हो गया। उन्हें किस वर्ष विश्व खाद्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो सही आंसर है देखिए उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में इन्हें विश्व खाद्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ठीक है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव नंबर, और इसमें है कि लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक प्रतिवर्ष किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो यह जारी किया जाता है विश्व बैंक के द्वारा। ठीक है, वर्ल्ड बैंक के द्वारा जो है यह जारी किया जाता है। और 2023 में इस सूची में पहले स्थान पर सिंगापुर है तथा भारत का जो स्थान इसमें 2023 में रहा था वह था अड़तीसवां। ठीक है, अड़तीसवां स्थान था भारत का इसमें। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। देखेंगे अगला क्वेश्चन, इसमें कह रहा है कि किस राष्ट्रीय उद्यान में हाल ही में गज उत्सव 2023 का आयोजन किया गया? किस राष्ट्रीय उद्यान में? तो देखिए यह किया गया था काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा।
अगला देख लीजिए यहाँ पे सेवन नंबर क्वेश्चन और इसमें है कि 2023 में कितने व्यक्तियों को पद्म विभूषण पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है 2023 ईस्वी में। तो देखिए इसमें टोटल छः लोगों को पद्म विभूषण से पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है और वे छः लोग हैं यहाँ पे देखिएगा, श्री बालकृष्ण दोषी, श्री जाकिर हुसैन, श्री एम एस कृष्ण, श्री दिलीप महालनोबिस, श्री श्रीनिवास वर्धन और श्री मुलायम सिंह यादव। तो इन छह लोगों को 2023 में पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ऑप्शन नंबर सी जो है सही होगा। अगला देखेंगे यहाँ पे देखिए कह रहा है कि पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन किया गया था दक्षिण अफ्रीका में, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी जो है सही हो जाएगा। पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन दक्षिण अफ्रीका में किया गया, जबकि 2022 ईस्वी में इसका आयोजन चीन में हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स। और इस संस्था की स्थापना 2009 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? 2009 ईस्वी में जो है ब्रिक्स की स्थापना हुई थी, ये भी याद रखिएगा। और इसमें कुल पाँच सदस्य देश है वर्तमान में, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर होगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और देखिए इसमें है कि संतोष ट्रॉफी 2023 के उप विजेता कौन है? सही आंसर है देखिए मेघालय। मेघालय जो है इसके उप विजेता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, जबकि इसकी विजेता टीम कर्नाटक है, ठीक है फ्रेंड्स। देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे और इसमें कह रहा है कि किस आईआईटी द्वारा आब प्रहरी मोबाइल ऐप को लॉन्च किया गया है? आब प्रहरी मोबाइल ऐप को लॉन्च किया गया किस आईआईटी के द्वारा? तो यह किया गया था आईआईटी दिल्ली के द्वारा, ठीक है। शहरी क्षेत्रों में जल जमाव की समस्या से निपटने के लिए आब प्रहरी मोबाइल ऐप को जारी किया गया है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आईआईटी दिल्ली, ठीक है फ्रेंड्स। देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे और इसमें है कि द इंडियन मेट्रोपोलिस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक है Firoz Gandhi. Option number B जो है इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन और इसमें है कि कोली लोक नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो इसका संबंध है महाराष्ट्र से। क्या कहाँ से है? महाराष्ट्र से है। नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पे इसमें है कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ है? अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो देखिए इसका जो मुख्यालय हो जाएगा वो हो जाएगा जेनेवा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। और देखिए इस संगठन की जो स्थापना हुई थी वह 1946 ईस्वी में, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा, कई बार जो है एग्जाम में पूछ दिया जाता है। तो इसकी जो स्थापना हुई थी 1946 ईस्वी में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की, ठीक है। और इसका मुख्यालय कहाँ है? तो यह है जेनेवा में, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि कैगा परमाणु विद्युत गृह की स्थापना कब की गई थी? कैगा परमाणु विद्युत गृह की स्थापना, तो इसकी स्थापना हुई थी 2000 ईस्वी में, सन 2000 ईस्वी में, ठीक है फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे और इसमें है कि चेकमेट, विषव तथा गैम्बिट शब्द का संबंध किस खेल से है? तो देखिए इन सब का संबंध है शतरंज खेल से। ऑप्शन नंबर बी जो है सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे है कि भारत में निम्न में से कौन राजकोषीय नीति निर्धारित करता है? भारत में निम्न में से कौन राजकोषीय नीति निर्धारित करता है? तो यह निर्धारित करता है वित्त मंत्रालय, ठीक है, फाइनेंस मिनिस्ट्री जो है यह निर्धारित करता है, ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे, इसमें है कि बजट एक लेख पत्र है, बजट एक लेख पत्र है, सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सरकार की राजकोषीय नीति का। बजट एक लेख पत्र है किसकी? तो सरकार की राजकोषीय नीति का, ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एटीन हो जाएगा। और देखिए क्वेश्चन नंबर जो एटीन यहाँ पे दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि सूची सूची वन के साथ सूची टू को मिलाइए और नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए, ए का क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। ओपन जनरल लाइसेंस जो है विदेशी व्यापार हो जाएगा। बी का वन यानी ट्राइसेम जो है क्या हो जाएगा, रोजगार हो जाएगा। सी का फोर हो जाएगा, थोक मूल्य सूचकांक जो है मुद्रास्फीति, और नकदी रिजर्व अनुपात जो है यह ऋण नियंत्रण हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर होगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे उन्नीस नंबर, और देखिए इस क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि भारत में पहली पंचवर्षीय योजना का आधार था, किस कौन सा आधार था? तो देखिए वह हो जाएगा option number A, Harrod Domar model, ठीक है, हैरोड डोमर मॉडल जो है भारत में पहली पंचवर्षीय योजना का आधार था। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए जो है इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। और प्रथम योजना में जो है मुख्य प्राथमिकता कृषि एवं सिंचाई क्षेत्र को दिया गया था, यह भी याद रखिएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें है कि निम्नलिखित घटनाओं पर ध्यान दें तथा इन्हें कालानुक्रम में व्यवस्थित करें, नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चयन करें। तो देखिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी। तो उसमें जो है सबसे पहले थ्री नंबर में दिया यानी हरित क्रांति का प्रारंभ। तो देखिए हरित क्रांति का जो प्रारंभ हुआ था वह हुआ था उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में, ठीक है, उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हुआ था। नेक्स्ट है दो नंबर, और देखिए इसमें है बैंकों का राष्ट्रीयकरण। तो बैंकों का जो राष्ट्रीयकरण हुआ था वह हुआ था नाइनटीन सिक्सटी नाइन, उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। और लास्ट में है एक नंबर गरीबी हटाओ। देखिए गरीबी हटाओ का नारा जो है इंदिरा गांधी के समय में दिया गया था उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। देख लीजिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन हो जाएगा ट्वेंटी वन नंबर, और देखिए क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी वन यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसका पारिस्थितिकी संतुलन से संबंध नहीं है, संबंध नहीं है, सही है। देखिए इसका ट्वेंटी वन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा औद्योगिक प्रबंधन, ठीक है, औद्योगिक प्रबंधन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे ट्वेंटी टू नंबर, और इसमें है कि अगर उनमें यानी कि विद्रोहियों में से एक भी योग्य नेता निकला होता तो हम सदा के लिए हार जाते। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संबंध में उपरोक्त टिप्पणी किसने की? सही आंसर है देखिए इसका option number B John Lawrence ने, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला देख लीजिए यहाँ पे 23 नंबर क्वेश्चन, और इसमें है कि भारत में न्यायिक सेवा का जनक किसे कहा जाता है? तो यह कहा जाता है वारेन हेस्टिंग्स को, ठीक है, वारेन हेस्टिंग्स को इसका क्या हो जाएगा, भारत में न्यायिक सेवा का जनक कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए जो है सही हो जाएगा। उसने प्रत्येक जिले में सर्वप्रथम एक दीवानी तथा एक फौजदारी न्यायालय की स्थापना की और रेगुलेटिंग एक्ट सत्ता सत्रह सौ के तहत सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना करवाई थी और साथ ही हेस्टिंग्स ने एक हिंदू कोड की संकलित करवाया था, ठीक है, एक हिंदू कोड को संकलित करवाया। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। देखेंगे यहाँ पे ट्वेंटी फोर नंबर, निम्नलिखित में से किसने पटना सिटी में पीर अली के नेतृत्व में हुए विद्रोह को दबाया था? तो दबाया गया था कमिश्नर टेलर के द्वारा, ठीक है, कमिश्नर टेलर के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी होगा सही। देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। और देखिए क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी फाइव यहाँ पे दिया हुआ है, कह रहा है इस क्वेश्चन में कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सैंतीसवां अधिवेशन जो गया में हुआ था, उस अधिवेशन की अध्यक्षता निम्नलिखित में से किसने की थी? तो देखिए उसकी अध्यक्षता किया गया था देशबंधु चितरंजन दास के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी होगा सही। अगला देख लीजिए यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स नंबर, और देखिए क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी सिक्स यहाँ पे दिया हुआ है, कह रहा है इस क्वेश्चन में कि निम्नलिखित घटनाओं को काला कालाक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर को चुनिए। तो देखिए इसका ट्वेंटी सिक्स का जो आंसर है वह है ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देखिए सबसे पहले चार नंबर दिया हुआ है और चार नंबर में क्या है, प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति। तो देखिए प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति कब हुई थी? तो इसकी समाप्ति हुई थी उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में, ठीक है, उन्नीस सौ अठारह में। फिर दो दिया हुआ है और दो में क्या है, जालियांवाला बाग हत्याकांड। तो जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? यह हुआ था तेरह अप्रैल, याद रखिएगा तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को। उसके बाद देखिए एक नंबर दिया हुआ, एक नंबर में क्या है, मोपला विद्रोह। और यह मोपला विद्रोह कब हुआ था? यह हुआ था उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में। उसके बाद बच गया चौरा चौरी घटना, तो यह कब हुआ था? उन्नीस सौ बाईस ईस्वी, ठीक है। तो देखिए इसका काल कालाक्रमानुसार व्यवस्थित जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी, ठीक है फ्रेंड्स। देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे ट्वेंटी सेवन नंबर, और देखिए क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी सेवन यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि बिहार के किस जिले में असहयोग आंदोलन के दौरान झंडा कांड हुआ था? बिहार के किस जिले में? तो यह हुआ था भागलपुर में, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। देखिए फरवरी दो उन्नीस सौ बाईस में भागलपुर में झंडा कांड हुआ था। इसमें भागलपुर में औद्योगिक प्रदर्शनी के दौरान यहाँ के ठेकेदारों ने राष्ट्रीय झंडा का प्रयोग किया, जिस पर ब्रिटिश अधिकारियों ने आपत्ति जताई थी। हालांकि इस मामले को अहिंसक तरीके से सुलझा लिया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी जो है क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर होगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ट्वेंटी एट नंबर, और देखिए क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी एट यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए कह रहा है इसमें कि अकबर द्वारा किए गए कार्यों का सही क्रम कालक्रमानुसार कौन सा है? तो देखिए यह हो जाएगा यहाँ पे ट्वेंटी एट का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। दास प्रथा का अंत, तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति, जजिया कर की समाप्ति और फिर दस साला प्रणाली लागू करना, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन हो जाएगा। और देखिए क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी नाइन है, कह रहा है इसमें कि दारा शिकोह किस सूफी मत से प्रभावित था? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, कादिरी संप्रदाय से, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी, और देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा कालीन नगर तीन भागों में विभाजित था? वह कौन सा हड़प्पा कालीन नगर था? तो वह हो जाएगा धौलावीरा, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा।
नेक्स्ट देख लीजिए, यहाँ पे देखिए कह रहा है कि किस बौद्ध संगीति में अनुशासन को लेकर मतभेद के कारण बौद्ध संघ अस्थावीर एवं महासंघिक में विभाजित हो गया था? तो सही आंसर इसका द्वितीय द्वितीय जो बौद्ध संगीति हुआ था इसी में हुआ था, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी टू हो जाएगा। और देखिए क्वेश्चन नंबर जो थर्टी टू यहाँ पे दिया हुआ है, कह रहा है इसमें कि मौर्य काल में संस्था एवं संचार का संबंध निम्नलिखित में से किससे था? तो सही आंसर है देखिए गुप्तचर व्यवस्था से। ऑप्शन नंबर सी जो है सही हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि मेगास्थनीज द्वारा भारतीय समाज को सात वर्गों में बांटा गया, निम्नलिखित में से कौन सात वर्गों में सम्मिलित नहीं था? तो वह हो जाएगा देखिए क्षत्रिय जो है यह इन सात वर्गों में नहीं था। ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित है? तो देखिए वह द्वीप हो जाएगा रामेश्वरम। रामेश्वरम रामेश्वरम द्वीप जो है भारत और श्रीलंका के मध्य में स्थित है। नेक्स्ट है थर्टी फाइव नंबर और इसमें है कि भारत का कौन सा पत्तन लौह अयस्क निर्यात करने वाला सर्वप्रमुख पत्तन है? तो वह हो जाएगा थर्टी फाइव में ऑप्शन नंबर ए मारमा गाँव, ठीक है। मारमा गाँव जो है क्या हो जाएगा इसका सही आंसर हो जाएगा। और यह पत्तन गोवा राज्य में स्थित है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन थर्टी सिक्स नंबर और कह रहा है इसमें कि हिंद महासागर में सबसे बड़ा द्वीप इनमें से कौन सा है? तो देखिए मेडागास्कर जो है हिंद महासागर में सबसे बड़ा द्वीप है, ऑप्शन नंबर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है गंगा का डेल्टा निम्न में से किस प्रकार का डेल्टा का उदाहरण है? तो देखिए यह उदाहरण है चापाकार डेल्टा का, ठीक है, चापाकार डेल्टा का उदाहरण है। अगला देख लेंगे यहाँ पे थर्टी एट नंबर क्वेश्चन कि आल्प्स पर्वत के उत्तरी ढाल के सहारे स्विट्जरलैंड में बहने वाली स्थानीय पवन कौन सा है? तो देखिए वह पवन है फॉन पवन, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी होगा सही। अगला देख लीजिए थर्टी नाइन नंबर कि भूकंप का सर्वाधिक प्रभाव कहाँ पर होता है? भूकंप का सर्वाधिक प्रभाव कहाँ पर होता है? तो देखिए इसका जो सर्वाधिक प्रभाव होता है वह होता है अधिकेंद्र पर। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे इसमें कि निहारिका क्या है? निहारिका क्या है? तो देखिए इसका फोर्टी का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा एक तप्त गैस का बादल, ठीक है, क्या हो जाएगा? एक तप्त गैस का बादल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे फोर्टी वन नंबर और देखिए क्वेश्चन नंबर जो फोर्टी वन यहाँ पे दिया फ्रेंड्स, देखिए क्वेश्चन नंबर जो 41 यहाँ पे दिया हुआ है कह रहा है कि सूची वन को सूची टू के साथ सुमेलित कीजिए तथा सही उत्तर चुनिए। एक तरफ वन्य जीव अभ्यारण्य और दूसरे तरफ जो है उसका संबंधित राज्य दिया हुआ है। तो 41 का जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर यहाँ पे देखिए ए हो जाएगा। और ए में क्या दिया हुआ है? ए का टू दिया हुआ है, यानी कि नामदाफा जो वन्यजीव अभ्यारण्य यह कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में है। बी का फोर पेरियार जो है यह कहाँ है? केरल में है। सी का वन बांदीपुर जो है यह कहाँ है? कर्नाटक में। और लामजाओ जो है यह कहाँ है? यह मणिपुर वन्यजीव अभ्यारण्य है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे 42 नंबर और देखिए इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी महत्वपूर्ण विशेषता संघीय सरकार की है? तो सही आंसर हो जाएगा 42 का ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, यानी कि एक, दो और तीन, ठीक है। संविधान की सर्वोच्चता, दो या अधिक स्तरों वाली सरकार और उसके बाद स्वतंत्र न्यायपालिका। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हो जाएगा फोर्टी थ्री। और देखिए इसमें कह रहा है कि प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो देखिए वह अनुच्छेद हो जाएगा अनुच्छेद 21, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 44 और देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि किसी राज्य के लोक सेवा आयोग के कार्यों को निम्नलिखित में से किस एक के अनुमोदन से संघ लोक सेवा आयोग को सौंपा जा सकता है? तो देखिए वह हो जाएगा भारत के राष्ट्रपति, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी जो है सही हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे 45 नंबर और कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में नीति निर्देशक तत्वों के बारे में क्या असत्य है? नीति निर्देशक तत्वों के बारे में इनमें से क्या असत्य है? तो देखिए असत्य है कि इनका मूल उद्देश्य राजनीतिक, इसका जो मूल उद्देश्य हो जाएगा देखिए यहाँ पे कि इसका मूल उद्देश्य राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना करना है, तो यह क्या हो जाएगा, असत्य हो जाएगा, ठीक है। देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे 46 नंबर और देखिए क्वेश्चन नंबर जो 46 यहाँ पे दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर 46 देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि वर्तमान में राज्यसभा के कितने सदस्य केंद्र शासित प्रदेशों से चुन कर आते हैं? वर्तमान में सही आंसर हो जाएगा देखिए इसका ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी आठ, ठीक है, आठ सदस्य जो है राज्यसभा के वह केंद्र शासित प्रदेशों से चुन के आते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। देखेंगे अगला क्वेश्चन 47 नंबर और कह रहा है इसमें कि बिहार में लोकसभा के लिए आवंटित सीटों में से कितना अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षित है? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, टोटल छः अनुसूचित जातियों के लिए जो है आरक्षित है। अगला देख लीजिए यहाँ पे 48 नंबर क्वेश्चन और देखिए क्वेश्चन नंबर जो 48 है कह रहा है इसमें कि भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने के लिए कम से कम कितने दिनों की पूर्व सूचना आवश्यक है? तो 48 में आंसर है ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी 14 दिन, ठीक है, 14 दिन पूर्व। अगला देखेंगे यहाँ पे 49 नंबर क्वेश्चन और कह रहा है इसमें कि भारतीय निर्वाचन आयोग को सर्वप्रथम किस वर्ष बहुसदस्यीय निकाय बनाया गया? भारतीय निर्वाचन आयोग को तो देखिए यह बनाया गया था उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए जो है सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि जनसंख्या नियंत्रण एवं परिवार नियोजन संविधान के सातवीं अनुसूची के किस सूची का विषय है? तो देखिए यह हो जाएगा समवर्ती सूची का विषय, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए 51 नंबर और इसमें है कि वाहनों में लगे रियर व्यू मिरर द्वारा उत्पन्न आवर्धन कितना होता है? तो वह हो जाएगा देखिए एक से कम, क्या हो जाएगा, एक से कम हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे और इसमें है कि जब हम अपने बिजली बिल का भुगतान करते हैं तो हम किसके लिए भुगतान कर रहे हैं, किसके लिए भुगतान कर रहे हैं? तो देखिए वह हो जाएगा उपयोग हुए ऊर्जा यानी एनर्जी के लिए, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी होगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे 53 नंबर और इसमें है कि एक परिपथ में प्रभावी प्रतिरोध को बढ़ाने के लिए प्रतिरोधों को जोड़ा जाता है। तो देखिए इसका 53 का जो आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, केवल एक यानी कि श्रृंखला के लिए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे 54 नंबर और देखिए क्वेश्चन नंबर जो 54 यहाँ पे दिया है फ्रेंड्स, कह रहा है इस फिफ्टी फोर का जो क्वेश्चन है, कह रहा है इसमें कि एक लड़की झूले पर बैठे स्थिति में झूला झूल रही है, उस लड़की के खड़े हो जाने पर दोलन का आवर्तकाल कितना होगा? तो देखिए उसका दोलन का जो आवर्तकाल हो जाएगा वो हो जाएगा, क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन 55 नंबर, कह रहा है इसमें कि रॉकेट गति के किस नियम पर कार्य करता है? रॉकेट गति के किस नियम पर कार्य करता है? तो याद रखिएगा यह न्यूटन के तीसरे नियम पर कार्य करता है, ऑप्शन नंबर सी जो है सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे 56 नंबर, और इसमें है कि जब एक जूल का कार्य एक सेकंड में किया जाता है तो शक्ति कितना होती है? तो देखिए इसमें जो शक्ति होती है वो होती है एक वाट, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन 57 नंबर में कह रहा है कि एक हर्ट्ज कितना होता है? तो देखिए एक हर्ट्ज होता है प्रति मिनट 60 कंपन, प्रति मिनट कितना होता है, 60 कंपन होता है एक हर्ट्ज। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा एक एंटीबायोटिक नहीं है? कौन सा एक एंटीबायोटिक नहीं है? तो देखिए इनमें से कोई नहीं, ठीक है, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं एंटीबायोटिक नहीं है इसमें, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन 59 नंबर, और इसमें है कि मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? मायोग्लोबिन में तो देखिए इसमें जो है लोहा धातु होती है, ऑप्शन नंबर डी। अगला देख लीजिए यहाँ पे कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में सही सुमेलित है, निम्नलिखित में सही सुमेलित है, तो देखिए वह हो जाएगा यहाँ पे अपघटक जो बैक्टीरिया दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है, अपघटक जो बैक्टीरिया दिया हुआ है यहाँ पे क्या हो जाएगा, सुमेलित हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है इसमें कि मनुष्य में एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन द्वारा सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो देखिए वह अंग है यकृत, यानी कि लीवर, ठीक है, क्या हो जाएगा, लीवर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे 62 नंबर कह रहा है इसमें कि शुष्क स्थानों जैसे कि मरुस्थल, बर्फीले में उगने वाले पौधे को क्या कहते हैं? तो सही आंसर है देखिए इसको जीरोफाइट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जीरोफाइट, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 63, और देखिए क्वेश्चन नंबर जो 63 है, देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि टाइफाइड तथा कॉलरा उदाहरण है, टाइफाइड तथा कॉलरा उदाहरण है किसका? तो यह है जलजन्य रोगों का, ठीक है, जलजन्य रोगों का। नेक्स्ट देखेंगे 64 नंबर क्वेश्चन कि मानव आंखें किस तरंग दैर्घ्य की प्रकाश में सबसे सहूलियत अनुभव करता है? तो वह करता है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी में जो यहाँ पे दिया हुआ है पचपन सौ एंगस्ट्रम, ठीक है। अगला देख लीजिए यहाँ पे 65 नंबर में कि सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है, सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए क्लोरोप्लास्ट में, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आइए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में से किस हार्मोन में आयोडीन मिली होती है, किस हार्मोन में? तो देखिए इसमें जो थायरॉक्सिन होती है इसमें आयोडीन मिली होती है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला क्वेश्चन है कि पौधों में पानी पहुंचाया जाता है किसके द्वारा? तो यह पहुंचाया जाता है, याद रखिएगा जाइलम के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। 68 में है कि निम्न में सबसे मीठी चीनी है, निम्न में सबसे मीठी चीनी कौन है? तो वह हो जाएगा देखिए फ्रक्टोज, फ्रक्टोज जो है सबसे मीठी चीनी होती है। नेक्स्ट देखेंगे 69 नंबर क्वेश्चन, और देखिए क्वेश्चन नंबर जो 69 यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए कह रहा है इसमें कि सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूटों का उपयोग कर सही उत्तर चुनिए, ठीक है फ्रेंड्स। एक तरफ विशिष्टता दूसरे तरफ कन दिया हुआ है। 69 का आंसर ऑप्शन नंबर ए है, यानी ए का दो हो जाएगा। शून्य द्रव्यमान का क्या होता है, न्यूट्रिनो।
बी का थ्री हो जाएगा, आंशिक आवेश का क्या हो जाएगा? क्वार्क। सी का वन आंशिक प्रचक्रण का क्या हो जाएगा? पॉजिट्रॉन। और पूर्णांक प्रचक्रण का क्या हो जाएगा? फोनॉन। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सत्तर दिया हुआ है और इसमें है कि निर्वात में ध्वनि की गति कितनी होती है। निर्वात में ध्वनि की गति, तो देखिए निर्वात में ध्वनि की जो गति होती है इनमें से यहाँ पे क्या हो जाएगा? कोई नहीं हो जाएगा, क्योंकि निर्वात में ध्वनि की गति क्या होती है? शून्य होती है। क्या होती है? शून्य होती है। तो देखिए ऑप्शन में शून्य कहीं नहीं दिया, इसलिए इनमें से क्या हो जाएगा? कोई नहीं हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे सेवेंटी वन नंबर में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा मूल तत्व है। तो देखिए इसमें हीरा जो है, हीरा एक मूल तत्व है। ऑप्शन नंबर बी जो है सही हो जाएगा। देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे सेवेंटी टू नंबर, और देखिए सेवेंटी टू नंबर जो क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, कह रहा है इस क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से कौन सा विस्फोटक नहीं है, कौन सा विस्फोटक नहीं है। तो देखिए इसका जो नाइट्रोक्लोरोफॉर्म है यह एक विस्फोटक नहीं है, ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला देख लीजिए यहाँ पे सेवेंटी थ्री नंबर, और इसमें है कि फायर अलार्म में निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है फायर अलार्म में। तो देखिए इसमें फोटो सेल का इस्तेमाल किया जाता है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सेवेंटी फोर नंबर क्वेश्चन में है कि पुलिस द्वारा नशे में गाड़ी चलाने वाले की सांस की जांच के लिए फिल्टर पेपर पर क्या होता है। तो देखिए फिल्टर पेपर पर होता है पोटेशियम डाइक्रोमेट सल्फ्यूरिक अम्ल, पोटेशियम डाइक्रोमेट सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। उसके बाद चलिए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन, और देखिए इसमें क्या रहा है कि बादल और वायुमंडल का तैरना किस कारण से होता है, मतलब किस कारण से तैरता है, तो वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, श्यानता के वजह से। ठीक है, बादल और वायुमंडल आकाश में श्यानता के कारण तैरते हैं। बादल और वायुमंडल भाप के छोटे कणों से बने होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इसका वेग कम होने के कारण वायु दिशा में बह जाते हैं, जिससे तैरता हुआ दिखता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था Eduteria publication का आज हम लोग इसका पांचवा मॉडल प्रैक्टिस सेट देखे हैं Bihar SSC के लिए, और उम्मीद करते हैं कि आज का सेट आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। और इसमें हम लोग टोटल 75 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। ठीक है, और जिसमें जीके जीएस, करंट अफेयर्स और जनरल साइंस का क्वेश्चन था, जबकि मैथ और रीजनिंग का जो क्वेश्चन है दोनों मिला के पचहत्तर क्वेश्चन। इसका पीडीएफ आप लोग हमारे Telegram channel villagers concept को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से इसका पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगा। तो ऐसे वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।